का ओ ऐलो आम विक और आज हम लों क्या करने वाले हैं हे और एक नु मरेकल सो लगाने वाले जैसे मैं लाज ट्रास में से बोला था कि एक स्कॉर करेंगे गये उस नुमेरकल को करने वाले उसमझने वाले हैं कि वो आपको समयरा काफी इनपॉर्टेंट है CBC point of view से तो उस numerical को समझते हैं कि बहुत ही अच्छा concept है तो उस numerical को हम देखते हैं कि क्या है उस numerical में बोला है आपको कि आपको एक square दे रखा है ठीक है आपको एक square दे रखा है और बोला है इसके corners पे न 4 charge रख रख JENँ हो है सबका magnitude same है सबका magnitude क्या है सेम है आपको बोला है कि आप बताइए ये इसका नाम दे देते हैं इसको नाम बोला गया है इस पॉइंट वन दिस इस टू दिस इस थ्री दिस फॉर वन टू थी फोले बोला गया है इसका पॉइंट वन पर आप से बोला गया है कि नेट वोस्त निकालने वाले हैं तो वही अपनी प्रॉपिट यूज नहीं करेंगे जो हमने सीखा है उसी को यूज़ करते हुआ इस को सॉल्शन को इसको सॉल्ट करेंगे है तो हमने क्या पड़ आभी तक कि सारे पॉसित्व ज़िए पॉसिटिव चार्जेसे तो यह पॉसिटिव रपल्ड करेगा तो इस पर कौन सा एक फोर्स लगेगा यह लगेगा F1 4 यानि फोर्स और 1 डियो 2 4 यह वाला भी इसको लगाएगा लिकशन का फोर्स तो यह फोर्स कौन सा लग जाएगा यह लगेगा force on 1 due to 2 सबकी distance a दे रखा ठीक है इस चीज को भी समझना है आपको कि जो distance दे रखा है वो कितना दे रखा आपको a दे रखा अब question आता है कि बताईए ये भी तो force लगाएगा इसने लगाएगा इसने लगाएगा ये भी तो लगाएगा वन टूट टू ठीका फोर्स हOPन ये जो फार्स लगाएगा कौन सा फॉर्स लगाएगाash फोर्स on 1 2 to 3 तो ये टीन तरह के फोर्स लग रहे हैं contact बोडर हमें यहां पर निकालना है कि one per k серьितना होगा बहुत येफ्छा question है समझते चले अब हमारे पास क्या problem है कि मैं f1 4 निकाल लूँगा क्योंकि q q और बीच का distance पता है मैं ये भी निकाल लूँगा क्योंकि ये भी q पता ये भी q पता ये भी ये पता है problem ये है कि मुझे ये charge तो तो पता है q and q वो था सेm kq square but इसका distance नहीं पता हमें तो इसके distance को कैसे निकालेंगे तो इतना दो हम लोग 12th class में आ चुके हैं इतनी math and trigonometry से तो aware है कि distance को कैसे निकाल सकते हैं जी हां बिल्कुन तो इस distance को कैसे निकालने जा रहे हम लोग we know hypo is equal to perpendicular का square plus base का square ठीक है तो ये hypertonus हो गया तो ये कैसे निकाल जाने वाला है बताएए ये निकलेगा a square a square a square तो ये कितना हो गया 2a square तो कितना निकाल जाने वाला ये आप मारा root 2 into a तो ये मेरा hypo निकल गया और भी say ये distance तो यह एक कहानी थी इसमें जो हमें समझनी थी कि रूट टू ए को हम दे कैसे निकाला है चलिए आगे कोश्चिंस की तरह बढ़ते हैं अब हमें नेट फोर्स निकाला है कि नेट फोर्स यहां पर कितना होगा तो यहां पर देखिए अभी तक हमने पढ़ा है कि दो फोर्स होते थे तो उसका हम रिजल्टे-नद काल दे थे हैं पी की स्कॉर जाह हूं बड्टं पे किसक गया यहां पर यहां पर तीन ुस्कैसे को कैसे निकाला चाहिए तो यहां पर कान से रूर लगाने वाले है अपना स एक F14 है, तो पहले में लिख लेता हूँ Fx, यानि मैं horizontal direction में force देख रहा हूँ, कौन-कौन से है, तो horizontal direction में कौन है, एक F14 है, आपको साफ साफ दिख रहा है, तो ये हो जाएगा आपका F14, very good, plus, और कौन सा force है, ये है क्या, नहीं, इसका एक component है, समझे रहे, F13 का एक component है ये चीज को पकड़ना है, और ये angle कितना होने वाला है, ये पूरा 90 degree है, तो ये कितना हो जाएगा, this is 45, तो क्या बोलेंगे, F13 का horizontal component, तो कितना हो जाएगा, F13 cos 45 degree, छेक है, similar way में, आप इसके vertical component को लेते हैं, तो इसके vertical component कौन-कौन से हैं, एक तो है, F12, और एक है, F13 sin 45, इसका vertical component है, ठीक है, तो इस तरीके से हमने इस questions में, इसके horizontal और vertical component को find out किया, अब इसका resultant पूछे कोई, तो हमें पता है कि resultant क्या होता है, क्या होता है, Fx का square, horizontal, plus Fy vertical, दोनों का, अब क्या करते हैं, दोनों के values को put कर देते हैं, तो दोनों के values जब put करेंगे, तो क्या आएगा, Fx, तो Fx के जगा हम put करेंगे, F14, plus F13, cos 45, square, plus Fy के value कितनी हो जाएगी है, हमारी, F12 का square, plus F13, sorry, sign आएगा है, sin 45 degree का whole square, अब हम लोग को बस इस questions को solve करना है, normal, जो कि हम इसमें solve कर सकते हैं, इसमें ऐसे कोई बहुत बढ़ी बात नहीं है, हमें सब की values पता है, तो इसको हम easily find out कर सकते हैं, ठीक है, तो इसमें जब सारी values को put करेंगे, F14, F13, अब इसमें लेने में कोई problem नहीं होगी, F14 कितना होगा, तो बता देते हैं आपको, F14 की value कितनी होगी, तो F14 की value कितनी होने वाली है, F14, तो KQ square upon A square, similar way में मैं बोलूँ, कि F13 की value कितनी होने वाली है, तो KQ square upon distance, तो root 2A, तो यह हो जाएगा 2A square, समझ रहें, यह distance है, तो कितना होगा, root 2, तो 2A square, similar way में और क्या चाहिए हम लोग को, F12, तो F12 कितना होगा, KQ square upon A square, तो तीनों 4 की values पता हैं, यहां पर value पुट करेंगे, cos 45, sin 45, दोनों की value हम लोग को पता है, कि 1 by root 2, और यहां values को put करेंगे, और हमारा यह resultant निकल जाएगा, तो आप solve करिएगा, मैं सीधा answer लिख रहा हूँ, तो resultant का answer आएगा, उसको मैं देखता हूँ, कितना आ रहा सीधा, तो वो आ रहा है, under root 2f, ठीक है, किस तरी के तरी solve कर सकते हैं, अगर इसको, उस form में ले आएं, कि कितना आ रहा है हम लोग का total, ठीक है, तो आप इसको solve करिएगा, जो भी values आ रही है, कि पूरे की term की सारी values सेम है, तो under root 2f, ये इसके values आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि f14, f13, ये दोनों हमारे क्या आ रहे हैं, f14 और f12, इन सबकी values क्या आ रही है, सेम, और यहाँ पे जो ये 2a square है न, तो जब आएगा values पुट कर जाएगा, तो इसकी value भी लगबग उतन ही आने वाली है, तो सबकी value जोड के आपकी बरावर आ जाएगी, ठीक है, तो ये हमारा question था, बहुत ही important question था, concept समझने वाला, इसमें 2 चीजे समझने थी, एक तो ये बीच के distance कैसे निकाला है, और ये 3 forces आ गए, तो इनका हमने resultant क I hope आपको ये अच्छा लगा होगा, कोई और doubts आते हैं, तो आप पूछ सकते हैं, till all the rest.